Welcome back viewers, good healthy morning. ये हमारा मेडिकल सेगमेंट है और मेडिकल सेगमेंट में आपको पता है हम किस चीज़ पे आज बात कर रहे हैं। आज हम बात कर रहे हैं complications of diabetes, because diabetes का कहते हैं कि वो एक इकलौता एक डिजीज़ नहीं है, उससे उसकी वजह से शायद इतना ना हो जब वो कंट्रोल हो, लेकिन जब वो कंट्रोल नहीं होता तो फिर क्या क्या हमारे सामने आता है, वो चीज़ें जो होती हैं वो ज़्यादा डिज़ास्टरस होती हैं और हम उन चीज़ों पर आज बात करेंगे। उन पर बात करने से पहले मैं पोल का सवाल जो है वो रिपीट कर दूँ कि अगर आपका शरीक हयात आपको धोखा देते हुए पकड़ा गया तो आप किस तरह रिएक्ट करेंगी या करेंगे? वो वो दोनों जेंडर्स के लिए, एक जेंडर के लिए नहीं है। और इसका जवाब आप लोग हमें दे रहे हैं क्योंकि हमारे फ़ोन लाइंस ओपन हैं और अब हमारे साथ जो है एक डायबिटोलॉजिस्ट मौजूद हैं, मल्टीपल उनकी प्रैक्टिस एरियाज़ हैं, ज़ियाउद्दीन में भी होते हैं, डीएचए क्लिनिक्स में भी होते हैं, जमजमा पे भी होते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तनवीरुल हुदा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप?
अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं।
ठीक ठाक?
ठीक ठाक।
अच्छा सर, सब छोड़ें, हम ये सब बातें भी करते हैं, डायबिटीज़ आप तो करते ही रहते होंगे ना रोज़ाना ऐसी बातें, हम अभी करते हैं आपके साथ। पहले आप हमारे बीइंग मेल आप इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए।
It's a tough question.
It's a, it's a tough question. It's a very tough situation.
Depends on the situation and depends on the person. So it really depends on the situation.
ठीक है बात है, <laughs> ये तो सर ने टोटली घुमा दिया।
असल में आज रात में पॉलिटिकल शोज बहुत देख रहा हूँ।
<laughs> सर ये गलत बात है, नहीं सच्ची बताएं, गॉड फॉरबिड, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना, ये सिचुएशन आती है तो फिर
बात करेंगे आप पहले
बात करेंगे। बट अब मुझे एक बात बताइए, the person has already done that and person is not stopping, रुक नहीं रही है वो।
देखें, यही मैं हमेशा अपने बच्चों को भी एक बात बताता हूँ हर सूरत हाल में कि एक होती है आपने कोई एक बात की और एक होता है पैटर्न।
पैटर्न,
तो it's the pattern that we should really look out for. Pattern कोई चीज़ अगर हो तो फिर आ, उसके लिए कुछ ना कुछ करना ज़रूरी है। तो एक पैटर्न अगर आपने किसी भी चीज़ में देखा हो
तो उसमें आपको क्या पैटर्न है कि उसकी ऑन एंड ऑफ ऐसी आदत है?
हाँ बिल्कुल ऐसा भी हो सकता है।
सर यूजुअली पहली बार में तो धचका ही लगता है ना, पैटर्न तो बाद में पता चलता है कि ये तो आदत ही है भाई इसकी।
हाँ। देखिए चाहे वो ये इशू हो चाहे वो कोई और इशू, ऑब्वियसली इशू की ग्रेविटी होती है। किसी चीज़ों में आप कहते हैं जी वंस is enough, किसी चीज़ों में आप कहते हैं नहीं जी दो बार, तीन बार, चार बार। कुछ चीज़ों में आप लाइटर चीज़ें होती हैं ज़्यादा भी टाइम देते हैं, चाहे वो चाहे वो स्पाउस हो, चाहे वो औलाद हो, चाहे वो भाई बहन हो, जिस किस्म की भी गलती हो। आ, तो पैटर्न जब डेवलप हो जाए, और कुछ चीज़ों में आपको पैटर्न डेवलप होने भी देना चाहिए। वंस you even realise कि it could be a pattern, you should stop it और do something about it
and do something about it. वो होता ही है कि ख़वातीन
वो डिपेंड वो डिपेंड करता है आपकी इंडिविजुअल सिचुएशन पे।
That's very true.
Family situation, individual situation, बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है and that's why you don't have one answer for everything.
Hmm. हाँ, अक्सर ये होता है कि मर्द हज़रात या तो ऐसा अपनी वाइफ में ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं और ख़वातीन भी अपने हस्बैंड में ऑब्ज़र्व कर रही होती हैं कि ऐसी चीज़ है चलो कोई मेजर चीज़ नहीं, ऐसी चीज़ है चलो कोई, लेकिन वो चीज़ जो होती है वो एक पैटर्न दिखा रही होती है कि it's going towards that side. आप लोग उस चीज़ को उन पॉइंट्स पे इग्नोर करते हैं तो आगे जाके वो इस तरह भी सामने आती है। That is a pattern. किसी ने एकदम से कुछ बोल दिया ना तो हाँ वो आप कह सकते हो कि चलो कुछ गलती हो गई, इंसान है, चलो माफ़ करो, छोड़ो, बात छोड़ता है, आगे नहीं करेगा। बट किसी का एक नॉर्मल पैटर्न आपको ऐसे जाता हुआ नज़र आ रहा है और आप आंखें बंद करके बैठे हैं बैठी हैं तो फिर you have to face it. और जी अब हम बात करेंगे किस चीज़ पे? कॉम्प्लिकेशंस पे।
Complications of diabetes.
<laughs> अच्छा सर, कॉम्प्लिकेशंस पे बात करने से पहले ना हमारे पास एक पैकेज है जो हमने डायबिटीज़ की कॉम्प्लिकेशंस पे बनाया, वो चल के देखते हैं फिर बात करते हैं।
Sure.
डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जिसमें जिस्म ग़िज़ा से वो ताकत नहीं ले सकता जितनी उसे ज़रूरत होती है। ये इसलिए होता है कि जिस्म ज़्यादा इंसुलिन नहीं बना सकता या फिर पैदाशुदा इंसुलिन दुरुस्त काम नहीं कर रही।
Your sugar level in the blood increases. And uh, there are two types of diabetes, type 1 and type 2. Type 1 occurs in young age and it carries on, where insulin is in insulin dependent diabetes, जहाँ हमें इंसुलिन लगवाने की ज़रूरत पड़ती है to lead a normal life. Whereas type 2 diabetes is non-insulin dependent. So उसमें ये होता है कि insulin is in is produced in the right amount, but somehow it's not effective to lower the blood uh, sugar.
Insulin एक ज़रूरी हार्मोन है जो हमारे जिस्म के सेल्स को ग़िज़ा से शक्कर मुहैया करती है। सेल्स इस शक्कर से कुव्वत लेना शुरू कर देते हैं। बाज़ औक़ात ये सेल्स इंसुलिन के साथ मिलकर काम नहीं करते और ये भी ज़ायाबितिस होने का सबब बन सकती है। टाइप वन डायबिटीज़ में बीटा खलिए बर्बाद हो जाते हैं और जिस्म कोई इंसुलिन नहीं बना पाता। टाइप टू डायबिटीज़ में जिस्म कुछ इंसुलिन ज़रूर पैदा करता है, लेकिन या तो वो काफ़ी मिकदार में नहीं होती या फिर इतनी नहीं होती कि खून में शक्कर का लेवल बरकरार रख सके।
Basic basic prevention is uh, increase body weight. तो उससे ये होता है कि अपनी डाइट पैटर्न, आपको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन चाहिए। You need to eat less carbohydrates, more fruits and vegetables, and lead an active lifestyle, exercise, diet, ये पूरा पैटर्न उसका सेटअप करना पड़ता है।
टाइप वन डायबिटीज़ का दुनिया भर में तकरीबन एक ही इलाज है जो कि इन बातों पर मुश्तमिल है। दिन में मुतअद्दिद बार इंसुलिन के टीके लगाए जाएं या ऐसा पंप इस्तेमाल किया जाए जो कि इंसुलिन की रवां तरसील जारी रखे। ख़ास तौर पर खाने के वक्त की इजाफी दवा के साथ खाने की मनसूबाबंदी की जाए।
ज़्यादा खाने के साथ ज़्यादा वर्जिश और कभी कभी कम इंसुलिन लेना। दिन में कई बार खून में शक्कर की मिकदार नापी जाए। टाइप टू डायबिटीज़ सेहतमंद ग़िज़ा, जिस्मानी वर्जिश, वज़न को कम करने और जवान लोगों की दवा लेने से काबू की जा सकती है। इलाज में अपना तर्ज़ ज़िंदगी बदलना बहुत ज़रूरी है।
जी वैसे भी आपने पैकेज देखा जो कि डायबिटीज़ के बारे में था और अब हम उसकी कॉम्प्लिकेशंस पे बात करते हैं। तो सर सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगी कि सर मेटफॉर्मिन एक मेडिसिन है जो कि बिल्कुल इनिशियल फेजेस में पेशेंट को दी जाती है। अब बहुत सारे अभी ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन से हट के, बट ये चीज़ क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे फीमेल के डिजीजेस प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं जिनमें उनको वैसे ही दी जाती है। अब चले वो तो किसी रीज़न से दी जा रही है, बट कुछ ख़वातीन वेट लूज़ करने के लिए मेटफॉर्मिन जो है एटलीस्ट 500 mg अपनी डेली लाइफ में शामिल कर लेती हैं।
हम्म।
तो इसके आगे जाके कोई कॉम्प्लिकेशन या इससे आगे जाके डायबिटीज़ होने के चांसेस कुछ फेस किए जा सकते हैं?
आपका सवाल ये है कि वो ख़वातीन जो अपनी मर्ज़ी से शायद वेट लूज़ करने के लिए के लिए Glucophage या मेटफॉर्मिन मेटफॉर्मिन यूज़ करती है, उनको डायबिटीज़ हो सकती है कि नहीं?
हाँ, जिनमें कोई प्रॉब्लम नहीं, no diabetes, no female problem, no nothing. हाँ। हम्म।
देखिए, डायबिटीज़ तो जिसको होनी है उसको होनी है।
हम्म।
आ, मैं उस डायबिटीज़ की बात कर रहा हूँ जो जो ख़ुद से बिला वजह होती है, नहीं सेकेंडरी डायबिटीज़ की बात नहीं कर रहा।
ठीक है।
आ, हम मेटफॉर्मिन अक्सर औक़ात उन लोगों में इस्तेमाल करते हैं जो कि प्री डायबिटिक होते हैं और हम लाइफस्टाइल मेजर्स यूज़ कर चुके होते हैं उनको उस रोड पे आगे जाने से रोकने के लिए, और वो नहीं रुक पाते तो हम अक्सर औक़ात प्री डायबिटिक स्टेज में भी यूज़ करते हैं।
हम्म।
लेकिन आ, हाँ, हमें ये भी पता है कि मेटफॉर्मिन से वेट लूज़ होता है, सिर्फ कुछ लोगों का, सबका नहीं। आ, इसलिए हम इसको उन लोगों में यूज़ नहीं कर सकते फॉर वेट लॉस जिनका कि वेट ज़्यादा है। It's not indicated for that.
hmm.
तो अगर कोई ख़वातीन इसको इस वजह से यूज़ करती हैं तो ऑब्वियसली you know ये हमारे यहाँ दवाएँ वैसी मिल जाती हैं तो उनकी मर्ज़ी उनके हाथ में है, but they shouldn't use it. इसलिए कि हर दवा के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। मेटफॉर्मिन वैसे तो माशाल्लाह बड़ी बिनाइन सी दवा है, कुछ ही इसके दो तीन चार साइड इफ़ेक्ट्स हैं, आ, लेकिन आ, दवा कभी भी यूज़ करें तो under supervision of a doctor use करें, ख़ुद से ना यूज़ करें।
हम्म। हम्म।
And it's not indicated for weight loss.
वो जो दो तीन चार साइड Effects है ना सर, ये वॉमिटिंग, नोजिया, डायरिया वाले, वो कुछ अरसे तक वो बर्दाश्त कर लेती है, फिर उनके सिस्टम को आदत हो जाती है।
होते बिल्कुल, फिर कुछ और भी हो सकते हैं जो उन्हें नोट वो नोट ना कर पा रही हों और उस पर नज़र हमें रखनी पड़ती है एज अ फिजिशियन। जब पेशेंट्स को इन दवाओं पर डालते हैं तो फॉलो अप में उन चीज़ों पर नज़र रखनी पड़ती है।
हम्म।
But you know bottom line is it's not indicated for weight loss और हर पेशेंट में वेट लॉस नहीं होता, बहुत कम पेशेंट में एक्चुअली वेट लॉस होता है।
हम्म। बहुत कम पेशेंट्स में होता है। ठीक है जी। और अब हम चल रहे हैं कॉम्प्लिकेशंस की तरफ। अच्छा सर, ये कॉम्प्लिकेशन सबसे पहले बताएं कि क्यों राइज हो जाती हैं?
<clears throat> देखिए, डायबिटीज़ की अगर हम basically I think we talking about chronic complications, acute तो एक अलग सिचुएशन है, वो तो फ़ौरन फ़ौरन हो जाती है।
हाँ, हम एक्यूट क्रॉनिक दोनों पे बात करें, बेसिकली क्रॉनिक राइट ना।
देखिए, एक्यूट कॉम्प्लिकेशन तो बेसिकली सिर्फ दो तरह की होती है। एक तो जिसे हम डी के ए कहते हैं जो कि टाइप वन में होती है, जिसमें इंसुलिन हमारे जिस्म से बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और आ, दूसरी जो एक वो you know hyper osmolar non ketotic coma होता है, जिसमें कि हमारे जिस्म में शुगर बहुत बढ़ जाती है और हम डिहाइड्रेट हो जाते हैं और उससे मसला होता है।
हम्म।
ये दो एक्यूट कॉम्प्लिकेशन हैं।
हम्म।
जो कि फ़ौरन फ़ौरन डील हो जाती हैं और वो मसले से हम बाहर निकल जाते हैं। लेकिन मेनली डायबिटीज़ जिस वजह से जानी पहचानी जाती है और जिस वजह से हम इसको लॉन्ग टर्म प्रॉपरली ट्रीट करना चाहते हैं, वो उसकी क्रॉनिक कॉम्प्लिकेशंस हैं। और अक्सर औक़ात हमें डायबिटीज़ के बहुत से पेशेंट्स को ट्रीट करने में और उन्हें न ट्रीट करने से मतलब ये कि उन्हें सेम पेज पे लाने में कि यार आपने रियली इस पर काम करना, उसको कंट्रोल करना मुश्किल इसलिए होती है कि डायबिटीज़ की बहुत सी कॉम्प्लिकेशन स्लोली डेवलप होती हैं और पेशेंट ठीक फील कर रहा होता है, वो ये कहता है कि मैं इतनी मेहनत क्यों करूं, मैं इतनी दवाएं क्यों खाऊं, मेरी शुगर थोड़ी सी अगर बढ़ी हुई है तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है।
सही।
मसला ये जो मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से लोगों को बताना चाहूँगा कि <clears throat> unfortunately as as you know as human beings हम अर्जेंट चीज़ों पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ों पे जो कि बाद में होने वाली हैं उसे हम इग्नोर कर देते हैं और हमारी ज़िंदगी में इन्हीं वजह से हम मसाइल में मसाइल का शिकार होते हैं। और डायबिटीज़ वाले भी अक्सर यही गलती करते हैं, क्योंकि मैं उनसे यही कहता हूँ कि मुझे आपका आज नहीं देखना, मुझे आपका कल परसों दस साल बाद भी देखना है, और मैं जानता हूँ कि अगर आप नहीं ट्रीट करेंगे तो क्या होगा। तो वो वो कॉम्प्लिकेशन स्लोली आती हैं और मेनली आती हैं हमारे शरियानों की ब्लड वेसल्स की प्रॉब्लम की वजह से। डायबिटीज़ को अब ये भी कहने लगे हैं कि it's not it's a disease of blood vessels, सारी बॉडी की डिजीज़ है, लेकिन जो जो कॉम्प्लिकेशंस होती हैं वो इसलिए होती हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हमारे जो शरियाने हैं जो खून लेके जिस्म के सारे खुलियों में सब ऑर्गन्स में जाती हैं, वो बंद होना शुरू हो जाती हैं, उनकी जो कैपेसिटी है टू टेक ब्लड फॉरवर्ड वो ख़राब होना शुरू हो जाती है, उनके अंदर की लाइनिंग्स में मसले होना शुरू हो जाते हैं और वो डायबिटीज़ की वजह से जो भी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं it's mostly because of blood vessel and that's why we divided into microvascular complications and macrovascular, यानी जो छोटी छोटी शरियानों के बंद होने की वजह से होती हैं वो अलग तरह की कॉम्प्लिकेशंस हैं और जो बड़ी बड़ी शरियानों के मसलों से होती हैं वो अलग कॉम्प्लिकेशंस हैं।
हम्म। डायबिटीज़ की वजह से। Blood vessels. हम्म। अच्छा सर, ये बंद किस चीज़ से हो रही हैं?
ये बंद हो रही हैं जब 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 शुगर बढ़ी रहती है तो आहिस्ता आहिस्ता हम ऑब्वियसली हमारा कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है। उस कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने की वजह से एक तो थोड़ी सी बंदिश आती है, ना सिर्फ ये बल्कि एक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स छोटी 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 शरियानों के दीवार में होना शुरू हो जाता है, जिससे वो मोटी, उनकी दीवारें मोटी होना शुरू हो जाती हैं और उनका जो ल्यूमन ऑब्वियसली एक पाइप है, उसको अगर जंग लग रहा है और वो फूल रहा है तो दरमियान में जो रास्ता है वो कम हो जाता है।
सही। हम्म।
जब वो रास्ता कम हो जाता है, जब शरियानों को खून कम जा, जब हमारे टिश्यूज़ को खून कम जाता है तो वहाँ फिर मुख्तलिफ़ तरह के मसाइल होते हैं।
ब्लड प्रेशर भी बढ़ रहा होता है।
वो मसाइल जो मैक्रोवेस्कुलर जिसे हम कहते हैं, जो बड़ी।